मनोकामना पूरी होने के संकेद इस प्रकार प्राप्त करें आज के हमारे इस वीडियो में हम आप सभी को मनोकामना पूरी होने के संकेद हमें किस प्रकार प्राप्त होते हैं इसकी जानकारी आप सभी के साथ साजह करने जा रहे हैं इस संसार में ऐसा कोई नहीं जिसकी कोई न कोई मनोकामना या इच्छा नहीं होती जिसे वह पूरा करने के लिए दिन रात मेहनत करता है और साथ ही साथ अपने इश्ट देव और ईश्वर से प्रार्थना और उनकी पूजा अर्चना भी करता है पर क्या आप जानते हैं कि शास्त्रों में ऐसे कई संकेत बताये गए हैं जिनके द्वारा हम इस बात को समझ सकते हैं कि हमारी मनोकामना कब पूरी होगी हमारे भारत वर्ष में कई लोग ऐसे हैं जो अपनी मनोकामना पूरी होने के संकेत के लिए जोतिश, पंडित या फिर तांत्रिकों के चक्कर लगाते हैं पर फिर भी काफी प्रयासों के बाद भी उनकी मनोकामनाएं पूर्ण नहीं होती और वह निराश हो जाते हैं आप सभी को यह बात समझनी होगी कि किसी भी मनोकामना को पूरी होने के लिए आपके कर्मों का सही होना आवश्यक है जितने अच्छे आपके कर्म होंगे उतनी ही जल्दी आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं आज के हमारे इस अध्याय में हम आपको कुछ ऐसे तांत्रिक उपाय भी बताएंगे जिनके उपयोग से आपकी मनोकामना पूरी होने के योग जल्दी बनेंगे और आपके जीवन में उन्नती और प्रगती का आगमन होगा आज के इस अध्याय को शुरू करने से पहले मैं आप सभी से निवेदन करूँगा कि अगर आपकी कोई ऐसी समस्या है जिसका समाधान आपको काफी समय से ना मिल रहा हो तो आप अपनी समस्या भी हमारे साथ साजह कर सकते हैं जिनका तांत्रिक या ज्योतिश उपाय जो भी आपके लिए उपयुक्त होगा हम आपको जरूर सुचित करेंगे मनोकामना पूरी होने के संकेत कैसे प्राप्त करें आज जो विधी हम आपको बताने जा रहे हैं ये काफी प्राचीन विधी है और इसका इस्तिमाल आज भी क्रामीन क्षेत्रों में किया जाता है अगर आपकी भी कोई ऐसी मनोकामना है जो काफी समय से पूरी नहीं हुई है और अगर आप इस बात को जानना चाहते हैं कि आपकी मनोकामना कब तक पूरी होगी तो आप इस विधी का जरूर उप्योग करें इसे करने के लिए सर्व प्रथम सोमवार के दिन सुभह स्नान करके शुद्ध हो जाएं और बाजार से एक ताजा पानी भरा हुआ नारियल लेकर शिव मंदिर जाएं और वहां शिव जी की पूजा अर्चना करके तो आप समझ चाहिए कि आपकी मनोकामना भगवान की कृपा से जल्द ही पूरी होने वाली है अगर नारियल को फोड़ने के बाद उसके अंदर आपको नारियल का सफेद भलबराप्त होता है तो आपको चाहिए कि आप जिस भी भगवान या इष्ट देव की पूजा आप करते हो उनके मंदिर जाकर उन्हें पीले फूल और पीले मिठाई भोग में अर्पित करें ऐसा करने से आपके इष्ट देव प्रसन्न होते हैं और आपकी मनोकामना जल्दी पूरी होने के योग बनते हैं उपर जो विधी हमने आपको बताई वह काफी शक्तिशाली और प्राचीन विधी है जिसका उपयोग करके आप जान पाएंगे कि आपकी मनोकामना कब पूरी होगी आईए अब कुछ ऐसे प्रमुक संकेतों के बारे में जान लेते हैं जो स्वयम ईश्वर हमें प्रदान करते हैं जिनके द्वारा हम समझ सकते हैं कि हमारी मनोकामना जल्द ही पूरी होने वाली है मंदिर जाते समय अगर कोई स्त्री लाल वस्त्र में पूरे श्रिंगार के साथ आपको दिखे तो आप समझ जाईए कि आपकी मनोकामना जल्दी पूरी होने वाली है रास्ते में चलते हुए अगर आपको जोडी में सांप दिखता है तो इसे भी काफी शुब संकेत माना गया है मनोकामना पूर्थ के लिए सुबह घर से निकलते समय अगर आपको सफेद गाय के दर्शन होते हैं तो इसे भी काफी शुब संकेत माना गया है अगर आपको सुबह ब्रह्म मुहूर्थ में यानि सुबह थ्री ओकलॉक से फाइब ओकलॉक के बीच में सपने में मन्दिर के दर्शन होते हैं तब भी आपको समझ जाना चाहिए कि आपकी मनोकामना जल्द से जल्द पूर्ण होने वाली है। शास्त्रों के अनुसार घर में अचानक से सफेद बिल्ली का आना भी शुब साकेत माना गया है। जोतिश शास्त्र के अनुसार अगर दोपहर का भोजन करने से पहले अगर आपको छींक आती है तो इसे भी अत्यधिक शुब माना गया है मनोकामना जल्दी पूर्ण होने के लिए। किसी भी यात्रा के दोरान अगर आपको बंदरों का जुण्ड दिखता है तो यह भी ईश्वर का संकेत होता है कि आपकी मनोकामना जल्दी पूरी होने वाली है। मनोकामना जल्दी पूरी करने के कुछ प्रभावशाली उपाए। 1. अपनी मनोकामना को जल्दी पूरी करने के लिए लगातार 31 दिनों तक गाय को एक रोटी अपने दाएं हाथ से खिलाए और रोटी खिलाने से पहले उस रोटी को अपने दोनों हाथ में रख कर अपनी मनोकामना को मन में तीन बार बोलें उसके बाद ही रोटी गाय को खिलाएं ऐसा करने से मनोकामना चल्दी पूरी होने के प्रबल योग गुंडली में बनते हैं शनिवार के दिन पीपल के 11 पत्ते तोड़े और उन 11 पत्तों के उपर लाल स्याही की मदद से अपनी मनोकामना लिखकर हनुमान जी के मंदिर में ले जाकर उनके चरणों में अर्पित करने से भी मनोकामना चल्दी पूरी होती है 3. रोज रात को सोने से पहले अपने सिरहाने एक तांबे के लोटे में पानी भर कर रखें और सुबह इस पानी को अपने घर के आंगन में तुलसी के पौधे में अपनी मनोकामना को बोलते हुए डाल दें ऐसा लगातार 21 दिनों तक करें 4. अपने उप्योग किये गए चपल के नीचे अपनी मनोकामना को काजल से लिखें और उसके बाद इस चपल को मंदिर में पहन कर जाएं और वही पर छोड़ कर वापस आ जाएं यह भी एक प्रभावशाली उपाय है मनोकामना चल्दी पूर्ण करने का निशकर्ष आज के इस अध्याय में हमने आपको जानकारी दी कि मनोकामना पूरी होने के संकेत हमें कैसे प्राप्थ होते हैं और साथ ही हमने आपको कुछ ऐसे प्रभावशाली उपाय बताएं हैं जिनका उप्योग अगर आप सही विधी से करते हैं तो यकीन मानिये आपकी मनोकामना पूरी होने के प्रभल योग आपकी कुंडली में जल्द से जल्द बनते हैं पर फिर भी अगर आपकी कोई ऐसी मनोकामना है, जो काफी समय से पूरी नहीं हुई है, तो भी आप अपनी मनोकामना या अपनी समस्या हमारे साथ जरूर साज़ा करेंगे। जो तिश्य तांत्रिक शास्त्र में जो भी उपयुक्त उपाय आपके लिए होगा, हम आपके साथ उसे जरूर साज़ा करेंगे और भगवान से प्रार्थना करेंगे। भगवान आपके जीवन में सुख, शान्ति, सम्रिध्धि और सफलता का आशीरवात प्रदान करें। महाकाल आप सबका कल्यान करें। जय महाकाल।